नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। आइए जान लेते हैं Bihar में मौसम का मिजाज कैसा होगा, साथ ही ठंड की स्थिति क्या होगी, जिलों में तापमान कैसा होगा। Bihar कड़ाके की ठंड और शीतलहर की चपेट में है। मौसम विभाग ने पटना, दरभंगा, जमुई, वैशाली, समस्तीपुर, रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद समेत राज्य के उत्तर मध्य और दक्षिण मध्य भागों में भीषण शीतलहर का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं गया, भागलपुर, छपरा, बक्सर और नवादा में कोल्ड कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई है, जिसके कारण लोगों को सुबह और शाम में हाड़ कपाने वाली ठंड का एहसास हो रहा है। Bihar में पिछले 24 घंटों के दौरान 4.1 डिग्री न्यूनतम तापमान के साथ गया प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान रहा। पटना का न्यूनतम तापमान इस सीजन में पहली बार 5.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसके चलते शीतलहर जैसे हालात बने रहे। राज्य का सबसे ठंड शहर 4.1 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान के साथ गया और 20 डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान के साथ मोतिहारी सबसे गर्म शहर रहा। पटना और गया में घना कुहासा भी देखा जा रहा है। वहीं पश्चिम चंपारण के वाल्मीकि नगर में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश भी हुई। मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार को भी राज्य के कुछ शहरों में शीत दिवस जैसी स्थिति बनी रह सकती है। कोहरा भी छाए रहने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा बताया जा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार अगले पाँच दिनों तक राज्य में ठंड की स्थिति ऐसी ही बनी रहेगी। पश्चिम विक्षोभ के कारण ठंड में राहत मिलने की संभावना नहीं है। वहीं मौसम विभाग ने कहा है कि 27 जनवरी से राज्य में एक मजबूत पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना है। इसके प्रभाव से राज्य में पूर्वा हवा बहनी शुरू होंगी, जिससे ठंड से राहत मिलने की संभावना होगी। ऐसे में अभी Bihar के सभी जिलों में लगभग ठंड की स्थिति बनी हुई है। कहीं शीतलहर चल रहा है तो कहीं कोल्ड डे जैसी स्थिति बनी हुई है। इसके साथ साथ कई ऐसे शहर हैं जहां बारिश भी हो रही है। और आपको बता दें कि मौसम विभाग ने बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है, यानी कि बहुत ऐसे शहर हैं जहां लगातार बारिश की संभावना अभी भी जताई जा रही है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार ठंड की स्थिति जो है 27 जनवरी तक ऐसे ही रहने वाली है। 27 जनवरी के बाद पूर्वा हवा बहना शुरू हो जाएगी, तब मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।